यदि सर्दियों के मौसम में आपको आलू का पराठा खाना बहुत पसंद है, लेकिन आलू के पराठा बनाने में लगने वाली मेहनत से आप बचना चाहते हैं तो आज की recipe को आप ज़रूर ट्राई करें। आज की recipe में हम बना रहे हैं बिना आलू मैश किए, बिना मसालों को बनाए आलू sruffedlacchaparatha. तो आपको बहुत अच्छा लगेगा। तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पे मैंने लिया है एक कप मैदा और साथ ही साथ उसमें मिलाया है नमक, थोड़ा सा आधा छोटा चम्मच, दो बड़ा चम्मच कोई भी वेजिटेबल ऑयल यानी कि रिफाइंड ऑयल, इन सारी चीज़ों को अच्छी तरीके से मिक्स कर ले। मैंने यहाँ पे लिया है करीब 250 ग्राम मैदा। आप चाहें तो मैदे की जगह आटे का भी इस्तेमाल कर सकते हैं या दोनों को इक्वल क्वांटिटी में मिला के इस्तेमाल कर सकते हैं। Then थोड़ा सा पानी इस्तेमाल करते हुए आप इसका एक डो बनाएँ। हाथों की हेल्प से इसका एक अच्छा सा डो रेडी करेंगे। आप देख सकते हैं कि मैं थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए डो बना रही हूँ। ज़्यादा पानी एक साथ ना डालें क्योंकि आटा यदि गीला हो जाएगा तो हमारे पराठे नहीं अच्छे बनेंगे। सारी चीज़ों को अच्छी तरीके से मिक्स करते हुए इसका हमें एक डो लगाना है। ये देखिए हमारा डो बनके रेडी हो चुका है। इसे अच्छी तरीके से नीड कर लें, इसे गूंथना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और साथ ही साथ आप इसे स्लैब के ऊपर इस तरीके से बहुत ही मजबूती के साथ थोड़ा ऐसे भी नीड करना है आपको। ऐसा करने से क्या होगा कि जो हमारा डो है उसमें काफ़ी फ्लेक्सिबिलिटी आ जाएगी और हमारे जो पराठे हैं वो काफ़ी सॉफ्ट बनेंगे। तो ये देखिए, आप, आपने देखा होगा जो हलवाई लोग होते हैं वो अपने डो को इस तरीके से ही उस पर काफ़ी प्रेशर अप्लाई करते हैं। तो आपको अपने डो को कुछ इस तरीके से नीड करना है। तो ये देखिए हमारा डो बनके रेडी हो गया है। ऐसे इसको आप ऐसे स्ट्रेच करें एंड then उसके बाद इसको फोल्ड कर लें। ये प्रोसेस करना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ये देखिए हाथों की हेल्प से इसे आप ऐसे स्ट्रेच करें एंड then fold कर लें। ये प्रोसेस आपको करीब पाँच मिनट तक लगातार करते रहना है। ऐसा करने से हमारे पराठे में जो लच्छे होंगे वो काफ़ी अच्छी तरीके से अलग हो जाएँगे और आपको स्टफ्ड आलू का पराठा के साथ साथ लच्छा पराठे का भी आनंद मिलेगा। तो लीजिए दोस्तों, हमारा जो डो है वो रेडी हो गया है। इसके ऊपर हमें लगाना है करीब आधा छोटा चम्मच ऑयल, जिसकी वजह से ये ड्राई ना हो। उसके बाद एक बार फिर से इसे अच्छे तरीके से नीट करने के बाद आप इसे ढक के या फिर एक सेलोफिन की हेल्प से इसको थोड़ी देर करीब 10 मिनट रेस्ट होने दें। रेस्ट होने के बाद फिर से एक बार आप उसे अच्छी तरीके से नीड करें। वैसे ही जैसे हमने स्ट्रेच एंड फोल्ड करके नीड किया था, वैसे आपको स्ट्रेच करना है। इस पराठे की सबसे बड़ी खासियत यह है कि आपको इसकी नीडिंग एकदम ऐसे ही करनी है। उसके बाद आप इसको ऐसे टक एंड फोल्ड करते रहें। ये देखिए, टक एंड फोल्ड करने के बाद आप इसकी दो लोइयाँ बना लें। जिस भी, जितने भी पराठे आपको बनाने हैं आप उस हिसाब से लोइयों को काट के रख लें। उसके बाद आप स्लैब को थोड़ा सा डस्टिंग करें एंड then उसके बाद एक डो लेकर के उसके ऊपर आप फिर से थोड़ा सा ऑयल डालें, करीब तीन से चार बूंद।
क्योंकि डस्टिंग करने से हमारे जो पराठे हैं, उनमें एक अलग सा किरकिरापन आने लग जाता है, इसलिए यदि आप ऑयल से ऑयलिंग करके पराठे बनाएँगे तो काफ़ी टेस्टी बनेंगे। एंड then उसके बाद बेलन की हेल्प से आप इसे रोल करते जाएँ। आप इसे तब तक रोल करते रहें जब तक ये एकदम ऑलमोस्ट ट्रांसपेरेंट शीट जैसा ना हो जाए। ये देख सकते हैं आप, काफ़ी पतला हो गया है। इसके शेप की चिंता ना करें। उसके बाद आपको क्या क्या करना है कि एक उबला हुआ आलू लेना है और ये जो चीज़ ग्रेटर होता है ना, बस उसकी हेल्प से आप इस तरीके से इसके ऊपर कद्दूकस कर लें। ये देखिए। तो दोस्तों, आपने देखा कि कितने कम आलू में हमारा एक paratha जो है, बस आधा आलू इसमें लगभग इस्तेमाल हुआ है। उसके ऊपर आप स्प्रिंकल करें मसाला, लाल मिर्च पाउडर, थोड़ा सा गरम मसाला, थोड़ा सा अमचूर पाउडर, थोड़ा सा जीरा पाउडर, थोड़ा सा धनिया पाउडर, इन सारी चीज़ों को आप स्प्रिंकल कर लें। ये देखिए, ये सारी चीज़ें मैं लगातार स्प्रिंकल करते जा रही हूँ। अमचूर पाउडर, धनिया पाउडर, भुना हुआ जीरा पाउडर, गरम मसाला और नमक, थोड़ा सा नमक स्वादानुसार मिला सकते हैं आप इसमें। एंड then उसके बाद आप इसे जस्ट सिंपली इसे रोल कर ले। ये देखिए, ऐसे रोल करना है आपको, तीन से चार बार आप ऐसे रोल कर लें। एंड then उसके बाद इसके जो साइड्स हैं उनको सील कर दें, जिससे कि हमारे जो स्टफिंग है वो बाहर ना निकले। ये देखिए, एकदम गारंटीड आपके आलू के पराठे कभी भी नहीं फटेंगे और बहुत ही अच्छे बनेंगे। काफी क्रिस्पी लच्छेदार आलू के पराठे बनके रेडी होंगे। ये देखिए, आपको इस कुछ इस तरीके से इसे फोल्ड कर लेना है। बस उसके बाद आपको इसको कुछ इस तरीके से घुमा दें और जो बचा हुआ एक्स्ट्रा कॉर्नर था ना, उसको कुछ इस तरीके से आपको चिपका देना है। ये देखिए, उसके बाद एक बार फिर से इसकी डस्टिंग कर लें और डस्टिंग करने के बाद हमें इसे सिंपली रोल कर देना है। यकीन मानिए दोस्तों, ये आलू के पराठे काफी यूनिक हैं और बहुत ही टेस्टी बनते हैं। आप इसे एक बार खाएँगे तो डेफिनेटली समोसा पैटीज भी आपको फीके लगने लगेंगे। तो बेलन की हेल्प से एक बार फिर से आप इसे फैला लें। ध्यान रखें बहुत ज्यादा पतला ना करें। ये देखिए, लग रहा है ना काफी अच्छे से एकदम पतली सी लेयर मैदे की है। इस ऐसा नहीं है कि सिर्फ आपको आटा आटा के ही का ही स्वाद आएगा। काफी अच्छी स्टफिंग है, बढ़िया लच्छेदार है ये। तो आप देख सकते हैं कि हमारा जो लच्छा paratha है वो एकदम अच्छी तरीके से बेल के रेडी हो गया है। तो पराठे को बना के ऐसे साइड में रख लें और उसके बाद गरम करें एक तवा। तवे के ऊपर इस पराठे को आप डाल दें। ये लीजिए ऐसे। उसके बाद पराठे को आपको फ्लिप कर देना है। आप देख रहे हैं कि दूसरा साइड जो है वो ड्राई होना शुरू हो गया है। जैसे ही दूसरा साइड ड्राई होना शुरू हो जाएगा, हम एक स्पैचुला की हेल्प से उसको थोड़ा थोड़ा सा प्रेस करेंगे। प्रेस करने से हमारे पराठे थोड़े से फूलने शुरू हो जाते हैं और जब पराठे फूलने शुरू हो जाते हैं तो हमारे जो लच्छे पराठे की लेयर्स हैं वो भी अलग होनी शुरू हो जाती हैं।
और इस स्टेज पे आप इसमें ऑयल डालना शुरू करें। आप चाहें तो इसमें देसी घी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। देसी घी से स्वाद काफ़ी अच्छा आता है। तो ऐसे स्प्रिंकल कर लें और एक बार फिर से स्पैचुला की हेल्प से आप इसे प्रेस कर करके ऐसे पका लें। गाइज़ यदि आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। और यदि आपको ट्राई करने के बाद मेरी रेसिपीज पसंद आती हैं तो मेरे चैनल पे लाइक का बटन ज़रूर दबाएँ और साथ ही साथ मेरी वीडियोस को अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो ये देखिए दोस्तों, जो पराठे हैं वो काफ़ी अच्छी तरीके से गोल्डन ब्राउन एंड क्रिस्पी हो चुके हैं। इनकी जो लेयर्स हैं वो अलग होनी शुरू हो गई हैं। तो चलिए ये टाइम आ गया है कि हमारे पराठे एकदम सर्व होने को रेडी हो गए हैं। तो गर्मा गर्म पराठों को आप सर्व कर सकते हैं हरी चटनी के साथ या फिर दही के साथ। तो दोस्तों, जैसे कि चुरचुर नान को थोड़ा सा क्रश करते हैं, बस वैसे ही आप इसे थोड़ा सा क्रश कर लें। क्रश करने से हमारी एक एक लेयर एकदम अलग हो जाएगी। इसमें लेयर्स इतनी ज़्यादा है दोस्तों कि आप गिन भी नहीं सकते हो। आप इसे हजारी परत paratha ज़रूर कह सकते हैं।